जलियावला बाग हत्याकांट की सौवी बरसी पर अमरित्सर आये आर्क बिशप जस्टिन वेलबी ने यहां की दिवारों पर गोलियों के निशानों को देखा तो वो बेहत भावुख हो गये इसके बाद उन्होंने जो किया वो दुनिया भर में सुर्खियां बन गई जलियावला बाग में जनरल डायर की गोलियों से शहीद होने वाले लोगों को याद करते हुए आर्क बिशप इस खदर आहत हुए कि शहीदी समारक के सामने जमीन पर साश्टांग लेट गए और जनरल डायर के उस महाबाब के लिए उन्होंने उन शहीद मृतात्माओं से माफी मांगी आर्क बिशप जस्तिन वेलबी के दस दिन के भारत दोरे का करिक्रिम बना था तब ही उनसे पूछा जा रहा था कि क्या वो भारत जाकर जलियांवाला बाग खत्याकांड की माफी मांगेंगे तब उन्होंने जवाब दिया था कि उस बारे में मीडिया कोई अटकलें नहीं लगाए यह थिहास में ब्रिटीश राज के जुल्म की सबसे घ्रिनित तस्वीर के रूप में दर्ज है हिंदुस्तान की आजादी के बाद से ही इस हत्याकांड को लेकर ब्रिटेन से माफी की मांग की जाती रही है लेकिन इस घटना के सौ साल गुजर जाने के बाद भी ब्रिटेन की सरकार ने पुर्ण रूप से माफी नहीं मांगी है